सो फाइनली हमारे पास आ चुकी है मच अवेटेड स्मार्ट वॉच जिसके रिव्यू वीडियो का आप लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। काफ़ी सारे कमेंट्स आए थे हमारे पास इस वॉच के लिए। सो फाइनली हमारे पास आ चुकी है अंडर बजट एक लग्जरी स्मार्ट वॉच जो कि आती है फायर बोल्ट की तरफ से, Fire Boltt Ultimate. ये स्मार्ट वॉच आप लोग को सिर्फ और सिर्फ वन फाइव डबल नाइन की देखने को मिलने वाली है फ्लिपकार्ट पे। तो चलते हैं फटाफट कर लेते हैं इसकी unboxing. पर उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब कर लो और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो मेरे पास दो यूनिट्स आए हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एक मेटालिक स्ट्रैप के साथ आती है स्मार्ट वॉच, दूसरी लेदर स्ट्रैप के साथ आती है। तो चलते हैं फटाफट करते हैं इसकी unboxing. बॉक्स ओपन करते ही सबसे पहले मिलता है यूजर मैनुअल, इसको पढ़ के आप लोग वॉच को ऑपरेट कर सकते हो। इसके अलावा मिलता है one year warranty card Fire Boltt की तरफ से, और यह है सब्सक्रिप्शन कार्ड जो कि आप लोगों को फायर बोल्ट की सारी स्मार्ट वॉच का देखने को मिलता है। और यह है पोको पिन चार्जिंग केबल जिसके थ्रू आप लोग वॉच को चार्ज कर पाओगे, और केबल की क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया लग रही है। और ये रही स्मार्ट वॉचेस, एक मेटेलिक स्ट्रैप के साथ आती है जो कि फुल्ली लग्जरी देखने में लगती है, और दूसरी यहाँ पर आप लोग देख सकते हो लेदर स्ट्रैप के साथ आती है। तो सबसे पहले बात करेंगे स्मार्ट वॉच के बिल्ड एंड डिज़ाइन के बारे में। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा लग्जरी लग रही है स्मार्ट वॉच, प्रॉपर मेटल का ही यूज़ किया गया है। इसके अलावा 22 mm का मेटालिक स्ट्रैप भी देखने को मिल जाएगा। बैक साइड में पॉलीकार्बोनेट का यूज़ किया गया है। इसके अलावा साइड में एक क्राउन और एक बटन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर क्राउन वर्किंग नहीं है, इसको प्रेस करके आप लोग बैक जा सकते हो, और नीचे वाले बटन को प्रेस करके आप लोग डायरेक्ट स्पोर्ट्स मोड में चले जाते हो। बाकी यहाँ पर आप लोगों को इनबिल्ट माइक एंड स्पीकर भी प्रोवाइड किया गया है, जिसके थ्रू आप लोग ब्लूटूथ कॉलिंग को यूज़ कर सकते हो। और अगर बात करूँ इसके ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी की, तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा टॉप नॉच क्वालिटी प्रोवाइड करती है कंपनी अकॉर्डिंग टू बजट, क्योंकि ये स्मार्ट वॉच आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ अंडर 1600 देखने को मिलने वाली है। अब बात करेंगे वॉच के फीचर्स के बारे में। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले डिस्प्ले की बात करना चाहूँगा। इस स्मार्ट वॉच में आप लोगों को 1.39 इंच की एचडी डिस्प्ले प्रोवाइड की गई है, और डिस्प्ले की क्वालिटी यहाँ पे काफ़ी ज़बरदस्त है अकॉर्डिंग टू प्राइस। और यहाँ पे आप लोग खुद भी देख सकते हो काफ़ी शार्प और पंची कलर देखने को मिल जाता है डिस्प्ले के अंदर, कहीं से भी पिक्सलेट नहीं होती है इसकी डिस्प्ले। बाकी कलर एक्यूरेसी भी काफ़ी ज़बरदस्त निकल के आती है। अब एक नज़र डालते हैं वॉच के यूआई पर और की फीचर्स के ऊपर भी। तो आप लोग ऊपर से स्वाइप डाउन करोगे तो यहाँ पे आपको सेटिंग का कुछ शॉर्टकट देखने को मिल जाएंगे, जिसको आप लोग यहाँ से एनेबल डिसेबल कर सकते हो। जैसे यहाँ पे आप लोग देख सकते हो phone calls, theatre mode, flash light, vibration and brightness को आप लोग यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो अपने चॉइस के अकॉर्डिंग। इसके अलावा सेटिंग की बात करूँ तो यहाँ पर भी काफ़ी सारे फंक्शंस देखने को मिलते हैं, stop watch, alarm, timer, menu views, जिसके अंदर आपको थ्री टाइप्स के मेन्यू स्टाइल मिल जाएंगे। इसके अलावा वही brightness, vibration, ringtone, theatre mode, reset, power off, about and Q R code. और अगर आप लोग नीचे स्वाइप अप करोगे तो यहाँ पे नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएंगे। बाकी आप लोग राइट से स्वाइप करोगे तो विजिट के शॉर्टकट देखने को मिल जाते हैं।
और लेफ्ट से स्वाइप करते ही आप लोग मेन मेन्यू में चले जाओगे, जहाँ पे वॉच के सारे फीचर्स शो हो जाएंगे, जिसके अंदर आप लोग देख सकते हो steps count, sleep monitor, heart rate, workouts, blood pressure, S P O two, voice assistant, messages, weather forecast, music control, camera control, phone calls, breathe mode and time pass के लिए यहाँ पे आपको गेम भी देखने को मिलता है। बाकी मिलता है फ्लैश लाइट एंड सेटिंग के बारे में मैंने आप लोग को ऑलरेडी बता रखा है। एंड डिस्प्ले के ऊपर टच एंड होल्ड करके आप लोग वॉच फेसेस भी चेंज कर सकते हो। बाकी यूआई परफॉर्मेंस की बात करूँ तो स्मूथली वर्क करती है, लैग या फिर हैंग जैसा इशू फेस करने को मुझे नहीं मिला है। बाकी बात करते हैं वाटर रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पर आप लोगों को I P sixty eight की रेटिंग प्रोवाइड की गई है, तो आप लोग नॉर्मल बारिश में पहन के निकल सकते हो वॉच को, कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। इसके अलावा बैटरी बैकअप की बात करूँ तो कंपनी यहाँ पे क्लेम करती है सेवन डेज़ का, बट मेरे अकॉर्डिंग इस वॉच को आप लोग आराम से तीन से चार दिन यूज़ कर सकते हो। बट अगर आप लोग वॉच में कॉलिंग का फीचर्स यूज़ करोगे तो यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ एक से दो दिन का ही बैटरी बैकअप देखने को मिलने वाला है। अब फटाफट एक्यूरेसी भी टेस्ट कर लेते हैं और देखते हैं ये स्मार्ट वॉच हार्ट रेट और एस पी टू में क्या रीडिंग शो करती है हमें। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले अपना हार्ट रेट टेस्ट करना स्टार्ट कर दिया और आप लोग यहाँ पे खुद भी देख सकते हो दोनों ही जगहों पे लगभग सिमिलर डेटा देखने को मिल रहा है, बट यहाँ पे थोड़ा सा शॉक्ड हूँ मैं, हंड्रेड प्लस मेरा हार्ट रेट यहाँ पे शो हो रहा है। और देखते हैं एट दी एंड ये वॉच हमें क्या रीडिंग शो करती है। अभी तक तो यहाँ पे सिमिलर डेटा ही देखने को मिल रहा था, बट एट दी एंड यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक से दो रीडिंग का ही फ़र्क देखने को मिलता है हार्ट रेट के मामले में। अब फटाफट एस पी ओ टू भी टेस्ट कर लेते हैं और देखते हैं यहाँ पर ये वॉच क्या रीडिंग शो करती है हमें। सो एस पी ओ टू की फाइनल रीडिंग आ चुकी है, यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हो सिर्फ और सिर्फ एक से दो रीडिंग का फ़र्क देखने को मिल रहा है। बाकी मैं आप लोगों को रिकमेंड यही करूँगा कि आप लोग किसी भी स्मार्ट वॉच पर रिलाई मत किया करो, चाहे वो किसी भी ब्रांड्स का हो। सीरियस कंडीशन में आप लोग मेडिकल इक्विपमेंट का ही यूज़ किया करो। अब चलते हैं फटाफट कॉलिंग टेस्ट भी करके दिखा देता हूँ आप लोगों को और देखते हैं कैसी स्मार्ट वॉच की कॉलिंग क्वालिटी।
हेलो
हेलो।
हाँ ब्रो, क्या हाल है?
हाँ बस बढ़िया, तू बता।
बस ठीक ठाक। अरे आ, मैं ना वॉच से कॉल कर रहा था, आवाज़ कैसी आ रही है मेरी?
सही आ रही है।
चल मैं करता हूँ बाद में बताया।
ओके।
चल ठीक है, ओके बाय।
कॉलिंग क्लिप्स यहाँ पे आप लोगों ने देख लिया, आपको खुद भी आइडिया मिल गया होगा कैसी स्मार्ट वॉच की कॉलिंग क्वालिटी। तो यार देखो मेरे अकॉर्डिंग तो काफ़ी बढ़िया कॉलिंग क्वालिटी कंपनी प्रोवाइड कर रही है यहाँ पे, क्योंकि स्पीकर और माइक का जो पोजीशन वो काफ़ी सही जगह पर है, सामने वाले की भी आवाज़ काफ़ी अच्छी तरीके से आती है और सही मेरी आवाज़ काफ़ी अच्छी तरीके से जा रही थी। अब आते हैं कंक्लूजन पे और बात करते हैं क्या आप लोगों को Fire Boltt Ultimate smart watch लेनी चाहिए या फिर नहीं लेनी चाहिए इस प्राइस सेगमेंट में। तो यार देखो, अगर आप लोगों का बजट कम है और आप लोग एक लग्जरी स्मार्ट वॉच देख रहे हो अपने लिए, तो डेफिनेटली आप लोग इस स्मार्ट वॉच को चेकआउट कर सकते हो। लग्जरी एडिशन वाली स्मार्ट वॉच आप लोग को वन ट्रिपल नाइन की देखने को मिलेगी और जो लेदर स्ट्रैप के साथ आती है ये स्मार्ट वॉच आप लोग को वन सेवन डबल नाइन की देखने को मिल जाएगी। सो मेरे अकॉर्डिंग ये स्मार्ट वॉच काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड करती है। और यहाँ पर आप लोग खुद भी देख सकते हो प्रॉपर मेटल का ही यूज़ किया गया पूरे स्मार्ट वॉच में। स्ट्रैप भी यहाँ पे आप लोगों को मेटल का ही देखने को मिल जाता है। तो आप लोगों को अंडर टू थाउजेंड एक लग्जरी स्मार्ट वॉच मिल रही है, जहाँ पे आपको कॉलिंग क्वालिटी भी बढ़िया मिलती है, एक्यूरेसी भी काफ़ी बढ़िया है स्मार्ट वॉच की। बाकी मैंने सारी चीज़ें टेस्ट करके दिखा दी है वीडियो में, तो आप लोग खुद भी डिसाइड कर सकते हो। इस वॉच का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया, अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो जाके चेकआउट कर लेना।
तो बस यही थी आज की वीडियो। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई तो वीडियो फटाफट लाइक कर देना, और अब तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब भी कर दो। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।